हाँ जी, तो कैसे हैं आप लोग? इस वीडियो में हम लोग बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही अमेजिंग सब्जेक्ट को पढ़ने वाले हैं जिसका नाम है साइकोलॉजी। हाँ, साइकोलॉजी हमें बताता है कि भूत प्रेत चुड़ैल ये सारी चीज़ें नहीं होती, ये तो मन का भ्रम होता है। जब कोई इंसान बोलता है ना मैंने वहाँ पर भूत चुड़ैल देखा, तो वो सच में वहाँ पर भूत या चुड़ैल नहीं देखा होता है, वो वहाँ पर भ्रमित होता है, इसीलिए वो बोलता है मैं वहाँ पर भूत या चुड़ैल देखा। ठीक है, और इस वीडियो में हम लोग ये भी जानेंगे कि साइकोलॉजी क्या है, साइकोलॉजी का मतलब क्या है, साइकोलॉजी शब्द की जन्म कैसे हुई, साइकोलॉजी का विकास कैसे हुआ और साइकोलॉजी की कितनी शाखाएं यानी कि ब्रांचेज है। और एक और रीज़न था ये वीडियो बनाने का कि मैं कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में लगभग सभी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में देखी कि साइकोलॉजी से रिलेटेड क्वेश्चन पूछ ही देता है। इवन मैंने सीटेट का पेपर दे, देखा तो उसमें भी साइकोलॉजी से रिलेटेड क्वेश्चन पूछ ही दिया था। तो इसी को मैं ज़रूरी समझते हुए ये वीडियो बनाई हूँ ताकि अगर आप कॉम्पिटिटिव कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में जाकर एग्ज़ाम दे रहे हैं तो साइकोलॉजी से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन को छोड़ करना है, उसको सही सही टिक लगा कर आए। ठीक है, तो चलिए पढ़ते हैं। साइकोलॉजी को हिंदी में बोलते हैं मनोविज्ञान, और साइकोलॉजी जो शब्द है ना, इसका जन्म हुआ है दो लैटिन शब्द से, साइकी और लोगोस। साइकी का मतलब होता है सोल यानी कि आत्मा, और लोगोस का मतलब होता है साइंस यानी कि विज्ञान, और इनको कंबाइन किया जाएगा तो क्या हो जाएगा, साइंस ऑफ सोल यानी कि आत्मा का विज्ञान। तो मनोविज्ञान किसे कहते हैं? जिसके अंतर्गत हम आत्मा के विज्ञान के बारे में पढ़ते हैं। लेकिन ये जो मान्यता थी ना, ये आज से 2000 साल पहले थी। अभी मनोविज्ञान को आत्मा का विज्ञान नहीं माना जाता है। तो बात ये आती है कि मनोविज्ञान किसे कहते हैं अभी के युग में। तो यहाँ पर मैं डिफिनेशन लिख दी हूँ, टाइम बहुत इंपॉर्टेंट है, इसीलिए इम्पोर्टेंट समझते हुए टाइम को मैं पहले से ही डिफिनेशन लिख दी हूँ। साइकोलॉजी मनोविज्ञान को, साइकोलॉजी यानी कि मनोविज्ञान को मानसिक प्रक्रिया यानी कि मेंटल प्रोसेस, अनुभव यानी कि एक्सपीरियंस एवं विभिन्न संदर्भों में व्यवहारों का अध्ययन यानी कि बिहेवियर का अध्ययन करने वाले विज्ञान के रूप में परिभाषित करते हैं। मतलब चलिए अब मैं समझाती हूँ। तो देखिए, मनोविज्ञान के अंतर्गत हम इंसान के मेंटल प्रोसेस यानी कि मानसिक प्रक्रियाओं के बारे में पढ़ते हैं। मतलब यानी कि इंसान अपने दिमाग से कौन-कौन से काम करता है, ये सारी चीज़ों के बारे में पढ़ते हैं। इंसान यानी कि कोई भी व्यक्ति अपने दिमाग से किसी चीज़ को सोचता है, किसी चीज़ को याद करता है, किसी चीज़ को समझता है, ठीक है। या फिर जब कोई भी इंसान रात को सोता है तो सपना क्यों देखता है? अगर रात को सोए हुए इंसान, अगर रात को कमरे में कोई इंसान सोया है तो रात को जाकर दरवाज़ा खटखटाया जाएगा तो इस उस इंसान को समझ में आ जाता है कि कोई दरवाज़ा खटखटा रहा है, क्यों ऐसा होता है। उसके साथ साथ ये भी देखा जाता है कि आप यहाँ पर बैठे बैठे प्रधानमंत्री के पद पर अपने आप को लेकर चले जाते हैं, यहाँ पर बैठे बैठे आप ताजमहल को देख पाते हैं। ये सारी चीज़ें क्यों होती है? इंसान कैसे किसी चीज़ को समझ लेता है, कैसे किसी चीज़ को आ, जान जाता है, कैसे चीज़ कैसे अपने मम्मी पापा को देखकर समझ जाता है कि ये मेरे मम्मी पापा है, ये मेरा घर है। ये सारी चीज़ें क्यों होती है, इसके पीछे का रीज़न क्या है, इसके पीछे का साइंस क्या है, ये सारी चीज़ें हम पढ़ते हैं साइकोलॉजी यानी कि मनोविज्ञान में। उसके साथ साथ इंसान के अंतर्गत जो अनुभव होता है, एक्सपीरियंस होता है, उसके बारे में भी पढ़ते हैं। जैसे कि अगर आप हमेशा ज़मीन पर आप चलते हैं, ठीक है, अगर आपको रस्सी दे दिया जाए कि लीजिए आप इस पर चलकर दिखाइए, आप नहीं चल सकते हैं क्योंकि आपको एक्सपीरियंस ही नहीं है, अनुभव ही नहीं है। अगर वहीं पर सर, अगर वहीं सर्कस में देखा जाए तो रस्सी पे चल लेते हैं क्योंकि उनको एक्सपीरियंस होता है, वो अनुभव होता है कि कैसे चलना है। आप देखे होंगे छोटे से बच्चे को, उसको चलना नहीं आता, लेकिन जब वो धीरे धीरे एक्सपीरियंस यानी कि अनुभव करता है चलने का, तो वो धीरे धीरे चलना सीख जाता है क्योंकि उसको धीरे धीरे अनुभव आ जाता है चलने की, इसीलिए वो चल लेता है। तो ये अनुभव एक्सपीरियंस की क्यों होता है और कैसे होता है, ये सारी चीज़ें हम साइकोलॉजी यानी कि मनोविज्ञान के अंतर्गत पढ़ते हैं। और उसके साथ साथ इंसान कैसे व्यवहार कर पाता है, कैसे हंसता है, कैसे रोता है, कैसे किसी कैसे हंसता है, कैसे रोता है, कैसे चिंतित होता है। और उसके साथ साथ अगर आप मान लीजिए गेम खेल रहे हैं तो गेम खेलते समय जब हारने लगते हैं तो आप आपके अंतर्गत आपके अंदर ये क्या आपके अंदर उत्साह आती है कि मैं कैसा चाल चल दूं जिससे कि मैं जीत जाऊं, उस वक्त का व्यवहार। या फिर अगर आप रात को अंधेरे में अपने छत पर खड़े हैं तो पीछे से अगर छम छम की आवाज़ आए और हाथ आपके कंधे पर आए तो आप उस वक्त तो बहुत ज़्यादा डर जाएंगे, आपका गला और मुंह पूरी तरीके से सूख जाएगा, आपकी धड़कनें तेज़ हो जाएंगी। उस वक्त का व्यवहार क्यों और कैसे होता है, उस वक्त का बिहेवियर, इसके पीछे का रीज़न क्या है, उसके पीछे का साइंस क्या है, ये सारी चीज़ें जो होती है ना साइकोलॉजी यानी कि मनोविज्ञान के अंतर्गत हम ये सारी चीज़ें पढ़ते हैं। ठीक, यहाँ तक क्लियर है। अब देखिए साइकोलॉजी शब्द का विकास कैसे हुआ ये तो समझ गए। अब समझते हैं साइकोलॉजी सब्जेक्ट एक अलग सब्जेक्ट कैसे बना। ठीक है, तो 1879 में विलियम वुंट नाम के वैज्ञानिक थे, विलियम वुंट, ठीक है, वो जर्मनी के लिप्जिंग शहर में, जर्मनी के लिप्जिंग शहर में साइकोलॉजी की प्रथम प्रयोगशाला लाइब्रेरी स्थापित की, जिसके वजह से 1879 से ही साइकोलॉजी को एक अलग सब्जेक्ट माना जाने लगा। तो इसीलिए साइकोलॉजी के जो पिता कहलाते हैं यानी कि मनोविज्ञान के पिता विलियम वुंट कहे जाते हैं, क्योंकि उन्हीं के वजह से साइकोलॉजी एक अलग सब्जेक्ट बना, इसीलिए उन्हें फादर ऑफ साइकोलॉजी कहा जाता है। अब यहाँ पर बहुत सारे साइंटिस्ट आए जो साइकोलॉजी यानी कि मनोविज्ञान की अलग अलग परिभाषाएं, अलग अलग डेफिनेशन देकर चले गए। जैसे कि देखिए प्लूटो और अरस्तु ने कहा है कि आत्मा का विज्ञान है। क्या मनोविज्ञान क्या है? आत्मा का विज्ञान है। प्लूटो और अरस्तु तो एक महान साइंटिस्ट है, इनको फादर ऑफ बायोलॉजी भी बोला जाता है, जीव विज्ञान के पिता भी बोला जाता है। इन्होंने कहा है कि आत्मा के विज्ञान को मनोविज्ञान कहते हैं, लेकिन ये बहुत ही आज से 2000 साल पहले ये माना जाता था। उसके साथ साथ विलियम वुंट ने बताया था कि मनोविज्ञान चेतना का विज्ञान है, यानी कि सोच का विज्ञान है, जिसमें हम लोग सोचते हैं हर किसी भी चीज़ को। अगला है मैकडूगल, ये भी एक साइंटिस्ट है। इन्होंने बताया था कि जीवों के व्यवहार का अध्ययन ही मनोविज्ञान कहलाता है, जिसमें हम जीवों के व्यवहार के बारे में पढ़ते हैं उसे हम क्या कहते हैं, मनोविज्ञान। ये किसका मानना था, मैकडूगल का मानना था। उसके साथ साथ जेवी वाटसन ने बताया था कि व्यवहार का विज्ञान जो है ना वो मनोविज्ञान कहलाता है। अलग अलग साइंटिस्ट थे, अपना अपना अलग अलग परिभाषा देकर चले गए। ठीक है, तो यहाँ तक आप समझ में आया। अब आप यहाँ तक का स्क्रीनशॉट लीजिए, आगे मैं और बातें समझाती हूँ। ठीक है, लीजिए स्क्रीनशॉट। चलिए अब हम समझ लेते हैं साइकोलॉजी की शाखाएं यानी कि उसकी ब्रांचेस। देखिए साइकोलॉजी की बहुत सारी शाखाएं हैं जिसको मैं पहले से ही लिख दी हूँ। मैं बोल रही हूँ टाइम बहुत इंपॉर्टेंट है, उसी को समझते हुए। पहली जो शाखा है वो है सामान्य मनोविज्ञान। सामान्य साइकोलॉजी में हम व्यक्ति के, हर इंसान के सामान्य व्यवहारों, जो नॉर्मल बिहेव है उसके बारे में पढ़ते हैं। जैसे कि हर व्यक्ति हंसता है, हर व्यक्ति रोता है, हर व्यक्ति इमोशनल होता है, हर व्यक्ति मोटिवेट होता है और हर व्यक्ति चिंतित होता है, हर व्यक्ति किसी चीज़ को सोच सकता है। तो नॉर्मल जो बिहेवियर हर व्यक्ति के अंतर्गत होता है, हर इंसान के अंतर्गत होता है ना, उसको हम पढ़ते हैं ना, तो उसे हम ले लेते हैं सामान्य साइकोलॉजी में। ठीक है, अगला है असामान्य साइकोलॉजी। असामान्य साइकोलॉजी में हम व्यक्ति के उस व्यवहार को पढ़ते हैं जो सामान्य न होकर असामान्य होता है। जैसे कि हर व्यक्ति में जो सामान्य बिहेवियर होता है ना, नॉर्मल बिहेवियर, वो नहीं होता हो। जैसे उससे मेंटली कोई प्रॉब्लम हो गया हो, कोई पागल हो गया हो, ठीक है, उसके बारे में हम पढ़ते हैं, तो ये हो जाएगा हम असामान्य साइकोलॉजी में। अगला है नैदानिक मनोविज्ञान यानी कि नैदानिक साइकोलॉजी। जो हमें असामान्य साइकोलॉजी में जो इंसान असामान्य व्यवहार कर रहा है वो क्यों कर रहा है, उसके पीछे के कारण क्या है। मान लीजिए कोई इंसान पागल हो गया है तो उसके पीछे का कारण क्या है, रीज़न क्या है, ये चीज़ जान कर और उसका सल्यूशन निकालना, उसे ठीक करना ही नैदानिक मनोविज्ञान कहलाता है। नैदानिक मतलब निदान करना, ठीक करना। जो असामान्य मनोविज्ञान के अंतर्गत जो इंसान असामान्य व्यवहार कर रहा है उसको ठीक करना नैदानिक मनोविज्ञान। ठीक, अगला है बाल मनोविज्ञान। बाल मनोविज्ञान तो नाम से ही मालूम चल रहा है, जिसमें बच्चे यानी कि जन्म से लेकर 12 वर्ष तक के बच्चों का विकास कैसे किया जाए, उसको भाषा किस तरह सिखाई जाए, शारीरिक और मानसिक रूप से उसको किस तरह मजबूत किया जाए, किस तरह विकास किया जाए उसको, ये सारी चीज़ें हम जिस मनोविज्ञान के अंतर्गत पढ़ते हैं उसे हम कहते हैं बाल मनोविज्ञान। आजकल के बच्चे तो बहुत ज़्यादा शरारती हो गए हैं, उनको मोबाइल चाहिए ही चाहिए, मोबाइल के बिना वो तो रह ही नहीं सकते हैं। तो देखिए, अगर आप चाहते हैं आपके बच्चों में विकास हो तो ज़्यादा अपने बच्चों को मोबाइल नहीं दीजिए, क्योंकि जब वो मोबाइल में मोबाइल को देखते हैं ना तो मोबाइल की दुनिया में ही उनका दिमाग सिकुड़े रह जाता है।
बाहर क्या हो रहा है ये सारी चीज़ों को नहीं जान पाते हैं। तो अगर आपको विकास चाहिए तो थोड़ा तो कम करना पड़ेगा मोबाइल देने से, ठीक है। तो बाल मनोविज्ञान हो गया। अगला है किशोर मनोविज्ञान। बाल मनोविज्ञान जन्म से लेकर, ठीक है, बाल मनोविज्ञान जन्म से लेकर, जन्म से 12 वर्ष तक के बच्चों के बारे में, विकास के बारे में अध्ययन किया जाता है, तो उसे क्या कहते हैं, बाल मनोविज्ञान। अब बात आती है किशोर मनोविज्ञान, तो ये 13 से लेकर 19 वर्ष के जितने भी लड़के लड़कियां हैं उनकी जो कोई भी प्रॉब्लम है ना, तो उसके बारे में सल्यूशन निकाल कर उसको हल करना, वो क्या हो जाता है, किशोर मनोविज्ञान के अंतर्गत हम पढ़ते हैं। अगला है शिक्षा मनोविज्ञान। ये तो बहुत ही इम्पोर्टेंट साइकोलॉजी का शाखा है। शिक्षा साइकोलॉजी में हम शिक्षा के क्षेत्र के बारे में पढ़ते हैं। आ, आ, क्या बोला जाता है, पढ़ाने से लेकर उसको एग्ज़ाम लेने से, टीचर से लेकर स्टूडेंट तक जो कोई भी प्रॉब्लम आता है शिक्षा के क्षेत्र में, उन सारी चीज़ों को सल्यूशन निकालना और उसको ठीक करना हम साइकोलॉजी की शिक्षा साइकोलॉजी के अंतर्गत हम पढ़ते हैं, ठीक है। अगला है समाज मनोविज्ञान। इसमें समाज के बारे में हम पढ़ते हैं, समाज में लोग कैसे रहते हैं, ये सारी चीज़ों के बारे में जानते हैं। समाज, जैसे कि कोई व्यक्ति ऐसा होता है जो कभी समाज में गया ही नहीं रहता है, उसको बोल दिया जाए कि दो चार आदमी के सामने तुम बोल कर दिखाओ, वो नहीं बोल सकता क्योंकि उसने कभी समाज देखा ही नहीं है। तो समाज में जहाँ पर लोग रहते हैं वहाँ पर साइकोलॉजी का अध्ययन ही मनोविज्ञान के आ, समाज मनोविज्ञान कहलाता है, ठीक। आगे है औद्योगिक मनोविज्ञान। इसमें औद्योगिक में काम करने वाले यानी कि फैक्ट्री में काम करने वाले जो मजदूर होते हैं, लेबर होते हैं, उनकी कौन कौन सी प्रॉब्लम है, बीज को बीज बोने के लिए कौन सा बीज चुना जाए, कितनी फसल हो रही है, कौन अगर कोई बाढ़ सूखा आ जा रहा है, ये सारी समस्याएं, और मान लीजिए लेबर हड़ताल कर दिए, तो ये जितनी भी सारी समस्या होती है ना फैक्ट्री से रिलेटेड, उद्योग से रिलेटेड, उसे औद्योगिक मनोविज्ञान के अंतर्गत हम पढ़ते हैं, ठीक। यहाँ तक क्लियर। अब देखिए 9 नंबर है मनोविश्लेषणात्मक मनोविज्ञान। मनोविश्लेषणात्मक मनोविज्ञान में ना हम जो अचेतन मन है, यानी कि किसका मन ठीक नहीं है तो उसके पीछे का, किसी का मूड ठीक नहीं है तो उसके पीछे का रीज़न जानिए, उसके पीछे का कारण क्या है, उसके पीछे का रीज़न जानकर फिर उसको ठीक कीजिए, उसका सल्यूशन निकालिए। ये हो जाता है मनोविश्लेषणात्मक मनोविज्ञान में, मनोविश्लेषणात्मक साइकोलॉजी में। पीछे अचेतन मन के पीछे का आ, कारण क्या है उसको जानना, फिर ठीक करना। समझ में आया। तुलनात्मक मनोविज्ञान, ये तो बहुत आ, आसान है। तुलनात्मक मनोविज्ञान नाम से ही समझिए, तुलना करना। किससे तुलना करना? जो जीव होते हैं, जीवों के व्यवहार, जीव कौन कौन से व्यवहार कर रहे हैं, मान लीजिए गाय, बकरी, भैंस, ये सारी ये जितने भी जीव हैं उनकी व्यवहार को तुलना करना किससे? हम प्राणियों से, यानी कि मानव और इंसान से। तो जब जीव यानी कि गाय, भैंस, बकरियों की तुलना हम इंसानों से की जाती है, किसके व्यवहारों की तुलना, तो हमें उसे तुलनात्मक मनोविज्ञान यानी कि तुलनात्मक साइकोलॉजी कहते हैं। ठीक, दस हो गया। अब आगे देखिए, सैन्य मनोविज्ञान। सैन्य मनोविज्ञान की जो विकास हुआ ये हुआ फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में, प्रथम विश्व युद्ध हुआ था ना, तब इसका विकास हुआ, फर्स्ट वर्ल्ड वार। सैन्य मनोविज्ञान के अंतर्गत हम सैनिकों के बारे में पढ़ते हैं, सैनिक से रिलेटेड कौन कौन सी प्रॉब्लम है उसको जानना, उसको समझना, ठीक है। सैनिकों का जो आ, क्या बोला जाता है, मॉनिटर कौन बने, ये सारी चीज़ें सैन्य मनोविज्ञान के अंतर्गत उनके प्रॉब्लम को हल करना सैनिक सैन्य साइकोलॉजी के अंतर्गत आता है। ठीक है, अगला है शरीर क्रिया मनोविज्ञान। शरीर क्रिया मनोविज्ञान, इसमें हम व्यक्ति के, सिर्फ व्यक्ति, साइकोलॉजी का मतलब होता है मनोविज्ञान का शुरू में ही बता चुकी हूँ, इंसान के व्यवहारों के में पढ़ना, यानी कि सिर्फ इंसान, सिर्फ व्यक्ति के बारे में पढ़ा जाता है। तो शरीर क्रिया मनोविज्ञान, शरीर क्रिया मनोविज्ञान के अंतर्गत हम पढ़ते हैं व्यक्ति की शरीर की बनावट, संरचना, वो व्यवहार किस तरह करता है, ये सारी चीज़ें हम मनोविज्ञान के अंतर्गत पढ़ते हैं। शरीर क्रिया मनोविज्ञान के अंतर्गत इसमें क्या आ जाता है, ब्रेन आता है, ब्रेन आता है, मसल्स आ जाता है, ठीक है। उसके साथ साथ मसल्स, न्यूरॉन सिस्टम, ये सारी चीज़ें, सेंस ऑर्गन, ये सारी चीज़ें हम पढ़ते हैं शरीर क्रिया मनोविज्ञान में। कैसे मतलब शरीर की संरचना होती है, बनावट होती है, ये सारी चीज़ें इसी में पढ़ा जाता है। तेरह नंबर है प्रयोगात्मक मनोविज्ञान। हाँ, ये इम्पॉर्टेंट है। इसको जो स्टार्ट किया था, प्रयोगात्मक मनोविज्ञान को जिसने दिया था वो साइंटिस्ट थे विलियम वुंट। याद कीजिए, विलियम वुंट ही हैं फादर ऑफ साइकोलॉजी, और उन्होंने प्रयोगात्मक मनोविज्ञान दिया। प्रयोगात्मक मनोविज्ञान के अंतर्गत हम किसी भी चीज़ को प्रयोग कर कर, एक्सपेरिमेंट कर कर देखते हैं, ठीक है। जैसे कि मान लीजिए आपको पता करना है कि आपका दोस्त कितना डरता है, तो आप क्या करेंगे, आप अपने दोस्त से कहेंगे कि उसको लेकर जाओ एक कमरे में और उसको बंद कर कर उसको डराने की कोशिश कीजिए, आपको पता चल जाएगा कि आपका दोस्त कितना डरता है। तो क्या आप एक्सपेरिमेंट किए ना, तो वही बात है, इसमें एक्सपेरिमेंट कर कर देखा जाता है, प्रयोग कर कर देखा जाता है, उसे प्रयोगात्मक साइकोलॉजी कहते हैं। इसके जनक कौन है, विलियम वुंट है, ठीक है, विलियम वुंट। चलिए अगला है पर्यावरणीय मनोविज्ञान। पर्यावरणीय मनोविज्ञान के अंतर्गत हम व्यक्ति यानी इंसान और पर्यावरण से संबंधित, पर्यावरण से संबंध के बारे में जानते हैं, यानी कि इन्वायरमेंट और ह्यूमन बीइंग से क्या संबंध है, ये सारी चीज़ें हम पर्यावरणीय मनोविज्ञान के अंतर्गत यानी कि पर्यावरणीय साइकोलॉजी के अंतर्गत जानते हैं। अगला है व्यक्तिक विभिन्न व्यक्तिक भिन्नता का मनोविज्ञान। व्यक्तिक भिन्नता का साइकोलॉजी उसे कहते हैं जिसके अंतर्गत हम व्यक्ति, हर व्यक्ति एक दूसरे से कितना डिफरेंट है, ये सारी चीज़ें हम व्यक्तिक भिन्नता के अंतर्गत जानते हैं। मतलब हर व्यक्ति तो एक दूसरे से सिमिलर नहीं होता है, एक दूसरे से अलग अलग ही होता है। कोई भी इंसान इस दुनिया में एक दूसरे से गुण में या फिर चेहरे में सिमिलर नहीं है, अलग अलग है, ठीक है। तो वो क्यों अलग अलग होता है, कैसे होता है, ये सारी चीज़ें व्यक्तिक भिन्नता का मनोविज्ञान के अंतर्गत पढ़ा जाता है। अगला है चिकित्सा मनोविज्ञान। चिकित्सा मनोविज्ञान यानी कि चिकित्सा साइकोलॉजी के अंतर्गत हम पढ़ते हैं, अगर किसी को मेंटली कोई प्रॉब्लम हो गया है तो उसको कैसे ठीक किया जाए, मतलब उसको क्या बोला जाता है, उसको चिकित्सा द्वारा ठीक करना, ठीक है, चिकित्सा मनोविज्ञान। अगला है सत्रह, विकासात्मक मनोविज्ञान। विकासात्मक मनोविज्ञान के अंतर्गत हम ह्यूमन बीइंग के अंतर्गत देखते हैं उसके जन्म से लेकर मरने तक जो कोई भी विकास किया है। मान लीजिए कोई इंसान जन्म लिया, फिर बड़ा हुआ, उसकी शादी हो गई, फिर बूढ़ा हो गया, मर गया, तो ये जितने भी ये सारी चीज़ें हैं ना, जन्म से लेकर मरने तक जितना विकास किया, जितना डेवलपमेंट किया, वो क्यों किया, कैसे किया, ये सारी चीज़ें जो है ना विकासात्मक मनोविज्ञान, विकासात्मक मनोविज्ञान यानी कि साइकोलॉजी के अंतर्गत पढ़े जाते हैं। अपराध मनोविज्ञान, अगला है अपराध। इसमें जो अपराध और अपराधियों से रिलेटेड चीज़ों के बारे में जानते हैं। और अपराध मनोविज्ञान के अंतर्गत साइकोलॉजी यानी कि मनोविज्ञान कहता है कि कोई भी इंसान जन्म से ही क्राइम नहीं सीख कर आता है, जन्म से ही अपराध सीख कर नहीं आता है। वो तो जब बड़ा होता है तो बाहर के क्या बोला जाता है, समाज से सीखता है। अगर उसको गलत शिक्षा मिलती है तो वो अपराध करने लगता है, वो जन्म से सीख कर नहीं आया रहता है। तो अपराध मनोविज्ञान के अंतर्गत अपराध और अपराधियों से जुड़ी साइकोलॉजी के बारे में पढ़ा जाता है, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है। अब मैं आपको एक बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट बताने जा रही हूँ, बहुत ही इंपॉर्टेंट है और बहुत ही अमेजिंग है, जो साइकोलॉजी द्वारा बताया गया है। साइकोलॉजी द्वारा जो साइकोलॉजिकल पहला फैक्ट है वो ये है कि जो हम लोगों का माइंड होता है ना, इंसान का माइंड, दिमाग, वो उन्हीं कामों को सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट देता है जो ज़रूरी होता है। जो काम अभी पूरा होने में काफ़ी समय है उसको माइंड ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं देता है। आप, आप तो स्टूडेंट हैं, आप तो खुद अपने पर लेकर देख सकते हैं। आप लोगों का जब एग्ज़ाम का डेट नहीं निकला रहता है तो आप उतना प्रेशर लेकर पढ़ाई नहीं करते, उतना इम्पोर्टेंट लेकर पढ़ाई नहीं करते हैं। लेकिन जैसे ही आपका एग्ज़ाम का डेट निकलता है, एग्ज़ाम के लिए दो तीन दिन बचे रहते हैं, तो आप पूरा दिमाग पर जोर देकर पढ़ाई करते हैं, पूरा उसको सीरियसली पढ़ाई करते हैं। क्यों? क्योंकि आपका माइंड समझता है कि अभी एग्ज़ाम बहुत ही नज़दीक है, बहुत इम्पोर्टेंट है वो, ठीक है। और सारे इंटरेस्टिंग फैक्ट हैं साइकोलॉजिकल से रिलेटेड। साइकोलॉजिकल साइकोलॉजी हमें बताता है कि हमेशा जो निगेटिव सोचते रहते हैं ना, वो जो लोग हमेशा निगेटिव चीज़ें को सोचते रहते हैं, उनकी जो आ, उनकी शरीर धीरे धीरे डाउन हो जाती है और वो बीमार पड़ जाते हैं। तो कभी भी निगेटिव नहीं सोचिए। अब इसको ठीक कैसे करें, तो आप अपने आप को बिज़ी रखिए। अगर आप अपने आप को बिज़ी रखेंगे ना तो आप खुश रहेंगे और स्वस्थ रहेंगे, सोचने का मौका ही नहीं मिलेगा आपको। तो इस तरह आप निगेटिव थिंक सो निगेटिव थिंकर से क्या कर सकते हैं, छुटकारा पा सकते हैं, ठीक। और कोई भी साइकोलॉजिकल फैक्ट है, जैसे कि किसी इंसान को, कोई इंसान है वो नॉर्मल कपड़ा पहनता है तो कहीं भी किसी तरह बैठ जाता है, कहीं भी किसी तरह लेट जाता है, लेकिन उसको ले जाकर कोट पैंट ऑफिशियल कपड़ा पहना दिया जाएगा ना तो उसका व्यवहार चेंज हो जाएगा, वो कहीं भी किसी तरह नहीं बैठेगा, वो समझेगा कि हाँ मैं नया कपड़ा पहना हूँ, ऑफिशियल कपड़ा पहना हूँ, तो वो उसी तरह बैठेगा। ये आप लोग अपने घर में भी देखे होंगे, जब आप लोग नया कपड़ा पहनते हैं तो उतना नॉर्मल बिहेवियर की तरह नहीं करते हैं। आप नया कपड़ा पहने रहते हैं तो नया कपड़ा आप जानते हैं कि हाँ मैं नया कपड़ा पहना हूँ तो उसी तरह बैठते हैं, ठीक है। हाँ, कुछ और भी साइकोलॉजिकल फैक्ट हैं, जैसे कि जब हमें किसी बात पर भरोसा नहीं होता है ना तो हम उस बात का बचाव करने लगते हैं। जैसे कि हमें किसी को गलत साबित करना है, हमें मालूम नहीं है कि वो गलत है कि सही है, तो हम समाज के समाज में हम अपनी बातों को ऐसे रखेंगे कि मैं अपने आप को गलत भी नहीं साबित करूंगी और ऐसे अपने बातों को बचाव करूंगी जैसे कि मेरा भी बात नहीं पकड़ा है और उसको गलत भी साबित करना है मुझे। तो हम अपने बातों का बचाव करते रहते हैं, ठीक है, जब हमें अपनी बातों पर भरोसा नहीं होता है। और ये साइकोलॉजी की शाखाएँ समझ में आ गई। एक और बात, जो साइकोलॉजिस्ट होते हैं ना वो साइकोलॉजी को पढ़े रहते हैं, उनको साइकोलॉजी के बारे में नॉलेज होती है। इसीलिए अगर आप साइकोलॉजिस्ट के सामने जाएंगे ना तो आपके चेहरे का एक्सप्रेशन देखकर बता देगा कि आप क्या सोच रहे हैं। साइकोलॉजिस्ट बहुत ही ज़्यादा पावरफुल होते हैं, वो किसी के इन, किसी भी किसी भी इंसान के चेहरे को देखकर बता सकते हैं कि आप क्या सोच रहे हैं। तो तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।